Hey guys, Nawaz from the Nerdhaunt dot com और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डार्क साइड के बारे में। ओके, I know कि डार्क साइड की ओरिजिनल स्टोरी को लेकर फैंस अब तक डिवाइडेड हैं। कुछ लोगों को जैक किर्बी का ओरिजिनल वर्जन पसंद है, तो कुछ लोग द न्यू 52 में दिखाई नई ओरिजिन स्टोरी के फैन हैं। एंड नो, दो अलग ओरिजिन स्टोरी के पीछे फ्लैश का कोई हाथ नहीं। इस वीडियो का मेन फोकस होगा डार्क साइड का डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स के साथ कनेक्शन, इसलिए मैं इसके कॉमिक बुक ओरिजिन स्टोरीज के ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा। कॉमिक बुक्स के लाइव एक्शन अडेप्शन में कैरेक्टर्स की ओरिजिन स्टोरी चेंज होना बहुत कॉमन है। ओमेगा पावर्स डार्क साइड की पर्सनालिटी का बहुत ही आइकॉनिक हिस्सा है, इसलिए मुझे पर्सनली जैक किर्बी की ओरिजिनल स्टोरी ज्यादा पसंद है। इस वाली स्टोरी में डार्क साइड को उसके पावर्स ओमेगा फोर्स से मिलते हैं, बट दोनों ही वर्जन में डार्क साइड के पास गॉड लाइक पावर्स हैं और इन पावर्स को हासिल करने से पहले डार्क साइड का नाम उक्सस था। इसके यूनिवर्स के ओल्ड गॉड्स के मरने के बाद डार्क साइड न्यू गॉड्स में से एक बना। लंबी कहानी है, फैमिली मैटर्स एंड ऑल। बस इतना समझ लो कि डार्क साइड डीसी यूनिवर्स का सबसे पावरफुल विलेन है। तो ये था डार्क साइड का ओरिजिनल ओरिजिन। अब बात करते हैं इसके न्यू ओरिजिन के बारे में। जैक किर्बी की स्टोरी में ओल्ड गॉड्स ऑलरेडी मर चुके थे, बट न्यू स्टोरी में उक्सस ने खुद ओल्ड गॉड्स को मार के उनके पावर्स एब्जॉर्ब कर लिए थे। अगेन लंबी फैमिली मैटर्स वाली कहानी। उक्सस ने ओल्ड गॉड्स को फंसाकर उन्हें आपस में लड़वा दिया और जब ये एक दूसरे से लड़के निढाल हो गए तब उक्सस ने इन्हें मारकर इनके पावर्स एब्जॉर्ब कर लिए और वो उक्सस से डार्क साइड बन गया। तो इसीलिए डार्क साइड इतना पावरफुल है, इसमें एक नहीं बल्कि मल्टीपल गॉड्स के पावर्स हैं। अब क्योंकि स्नाइडर कट वाले ट्रेलर में हमने उक्सस को ये वेपन लिए देखा था, इसलिए मुझे लग रहा है कि शायद डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स भी द न्यू 52 वाली ओरिजिन को फॉलो करेगी। ऐसे ही टाइप के वेपन से उक्सस ने ओल्ड गॉड्स को मारा था। अगेन जब तक देख नहीं लेते कुछ कंफर्म नहीं। हो सकता है कि सिनेमैटिक यूनिवर्स में उसे कोई अलग ही स्टोरी दे दें, क्योंकि जैक स्नाइडर के हिसाब से इस वेपन का कनेक्शन एंटी लाइफ इक्वेशन के साथ है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। डार्क साइड की सबसे आइकॉनिक पावर है उसके आंखों से निकलने वाली ओमेगा बीम्स। ये बीम्स सुपरमैन के लेजर आइज की तरह बस स्ट्रेट नहीं जाते हैं, बल्कि ये अपने शिकार को फॉलो भी कर सकते हैं, इंक्लूडिंग फ्लैश जैसे स्पीडस्टर्स को तक। ये ओमेगा बीम्स इतने ज्यादा पावरफुल हैं कि इनकी मदद से डार्क साइड प्लैनेट्स को तक तबाह कर सकता है। तबाह करने के साथ साथ अगर डार्क साइड चाहे तो इन बीम्स की मदद से किसी भी तबाह किए ऑब्जेक्ट को फिर से रिक्रिएट भी कर सकता है। कहा था ना, actual god like powers. Omega powers के साथ साथ डार्क साइड के पास super human strength, super speed, flying और फ्लोटिंग एबिलिटी, क्योंकि ये हमेशा फ्लोट ही करता है। बेसिकली ये अपने आसपास की ग्रेविटी को भी कंट्रोल कर सकता है। रिजनरेशन, रिजरेक्शन मतलब मुर्दा चीजों को फिर से जिंदा करना, निहायत ही तेज दिमाग, पावर एब्जॉर्प्शन मतलब अपने अपोनेंट की एनर्जी को एब्जॉर्ब करके खुद को चार्ज करना और इमोर्टैलिटी जैसे पावर्स हैं। बेसिकली डार्क साइड एक अमर गॉड है। <laughs> इसको कैसे हराओगे बे? डार्क साइड अपने अलग यूनिवर्स के प्लैनेट अपोकलिप्स पर राज करता है। यही न्यू जेनेसिस नाम का एक और प्लैनेट है। न्यू जेनेसिस और अपोकलिप्स के बीच कांस्टेंट बैटल चली थी। न्यू जेनेसिस के राजा हाई फादर ने डार्क साइड को हराने लाइफ इक्वेशन की मदद लेने की सोची। लाइफ इक्वेशन एक ऐसी मैथमेटिकल इक्वेशन है जो ये प्रूव करती है कि लाइफ एक्चुअल में मीनिंगफुल है। लाइफ इक्वेशन फ्रीडम को रिप्रेजेंट करती है। हाई फादर इसकी मदद से डार्क साइड का राज खत्म करना चाहता था। यहीं से डार्क साइड को आइडिया आया था कि वेट, अगर लाइफ इक्वेशन है तो एंटी लाइफ इक्वेशन भी तो होनी चाहिए। जहां लाइफ इक्वेशन फ्रीडम को रिप्रेजेंट करती है, वहीं एंटी लाइफ इक्वेशन उसके बिल्कुल अपोजिट है। डार्क साइड को लगा था कि अगर इसने एंटी लाइफ इक्वेशन को समझ लिया तो वो उसकी मदद से किसी पर भी राज कर सकता है, क्योंकि again it is opposite to freedom. इसीलिए इसकी मदद से आप किसी के भी फ्रीडम छीनकर उसके दिमाग पर राज कर सकते हो। मैं इसे बहुत ही ज्यादा ओवर सिंप्लीफाई करके बता रहा हूँ। और इसी एंटी लाइफ इक्वेशन की तलाश में डार्क साइड अर्थ पर आया था। कॉमिक बुक्स के हिसाब से ह्यूमंस के सबकॉन्शियस के अंदर इस एंटी लाइफ इक्वेशन के सबूत मिल सकते हैं। डार्क साइड ह्यूमन पर रिसर्च करके इसका पता लगाना चाहता था, but I think Justice League Snyder cut में एंटी लाइफ इक्वेशन का कनेक्शन मदर बॉक्सेस के साथ होने वाला है। शायद इन्हीं मदर बॉक्सेस की मदद से Darkseid anti life equation को डिकोड करेगा। इस वाले सीन में उक्सस अपने वेपन की मदद से जमीन के अंदर से कोई एनर्जी निकालता है, फिर ये एनर्जी सीधा डिकोड होने मदर बॉक्सेस के अंदर जाती है। बट अगर एंटी लाइफ इक्वेशन का सबूत ह्यूमन के सबकॉन्शियस में है तो उक्सस जमीन में से क्या निकाल रहा है? आई थिंक ये सबकॉन्शियस वाला कंसेप्ट भी सिनेमैटिक यूनिवर्स में चेंज हो जाएगा। ट्रेलर के हिसाब से उक्सस ने डार्क साइड बनने से पहले ही अर्थ पर हमला किया था, मतलब यहाँ उसे एंटी लाइफ इक्वेशन के बारे में ऑलरेडी सब कुछ पता था, तो शायद इसकी ओरिजिन स्टोरी भी पूरी तरह से अलग होगी। मदर बॉक्सेस ऐसे सुपर कंप्यूटर्स हैं जिनके अंदर उनकी खुद की कॉन्शियसनेस है, एक टाइप के जिंदा कंप्यूटर्स। कॉमिक बुक्स में इनका इस्तेमाल बूम ट्यूब्स बनाने में होता था, एक ऐसा पोर्टल जो डार्क साइड के यूनिवर्स को बाकी यूनिवर्स के साथ कनेक्ट करता है। आई थिंक ये इतने पावरफुल हैं कि अगर इन्हें साथ मिलाओ तो एंटी लाइफ इक्वेशन को डिकोड किया जा सकता है। साला अब जाके जस्टिस लीग का प्लॉट थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। ओरिजिनल कट में स्टीफन वुल्फ मदर बॉक्सेस लेकर क्या करने वाला था कुछ ठीक से बताया तक नहीं। जो लोग नहीं जानते, ये स्टीफन वुल्फ डार्क साइड का अंकल है जो अपने भतीजे को इंप्रेस करने मदर बॉक्सेस जमा कर रहा था। भाई हमको चाचा से कोई मतलब नहीं, डार्क साइड दिखाओ dark side. Hopefully Snyder cut में सब कुछ और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Alright, that's it for now. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe for more videos like this. मैंने ऐसे और भी वीडियोस बनाए जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you very much for watching and I am hoping to see you in my next one.